Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको 32 साइज की सिंगल कटोरी ब्लाउज की कटिंग और स्टिचिंग दोनों शेयर करूंगी। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहे फ्रेंड्स। और मेजरमेंट पर आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, यही मेजरमेंट मैंने लिया हुआ है। यहाँ पे मैंने 70 सेंटीमीटर का फैब्रिक लिया हुआ है और इसे बिल्कुल अच्छे से डबल फोल्ड कर देना है, जैसे कि यहाँ पे मैं कर रही हूँ। बहुत ही आसान है ये तरीका फ्रेंड्स, आप चाहे तो बिल्कुल अच्छे से इसकी आसानी से कटिंग कर सकते हैं। सबसे पहले तो हमें बैक पार्ट की लेंथ लेनी है। तो सबसे पहले इस तरह से अच्छे से मैंने कपड़े को फोल्ड कर लिया हुआ है और अब हमें बैक पार्ट की लेंथ लेनी है। लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग रखें। मैंने यहाँ से इसकी लेंथ 14.5 इंच रखा हुआ है। तैयार ब्लाउज हमारा 13.5 इंच का रहेगा। तो आप अपने अकॉर्डिंग इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं जो इसकी लेंथ है उसे, और एक मार्क कर लेंगे। इसके बाद अब हम शोल्डर लेंगे। तो शोल्डर हमें लेना है 5 इंच। 32 साइज के अकॉर्डिंग हम 5 इंच पे एक मार्क कर लेंगे इस तरह से। इसके बाद हमें आर्म होल लेना है। तो आर्म होल हम यहाँ से 5.5 इंच लेंगे और इस तरह से सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब हमें यहाँ से लेना है चेस्ट का 1/4। चेस्ट का 1/4 है 8 इंच 32 साइज के अकॉर्डिंग, और 2 इंच हमें एक्स्ट्रा मार्जिन ले लेना है और इसकी गोलाई हमें 1.5 इंच पे देनी है। इस तरह से आर्म होल की गोलाई हमें 1.5 इंच पे देनी है। बिल्कुल अच्छे से हल्के हाथों से गोलाई का शेप दे देना है। अब हम यहाँ से लेंगे 6.5 इंच पे बैक पार्ट की जो टक्स देते हैं उसके लिए हम 1 इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे और 2 इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे कमर के लिए। और मार्जिन वाले लाइन को हमें आपस में इस तरह से जॉइंट कर देने हैं। अब हम यहाँ से लेंगे 2 इंच। नेक का जो विड्थ है वो 2 इंच रखेंगे। 2 इंच से ज़्यादा ना रखें वरना नेक है वो गिरने का डर रहता है। और लेंथ मैंने यहाँ से 9.5 इंच रखी हुई है फ्रेंड्स। आप इसकी लेंथ कम ज़्यादा कर सकते हैं और आपको जितना नेक ब्रॉड चाहिए आप उतना रख सकते हैं। यहाँ पे नेक की कटिंग हम यहाँ पे बाद में करेंगे क्योंकि बैक पार्ट को रखते हुए हमें फ्रंट पार्ट की मार्किंग करनी है। और आप नेक में कोई सा भी शेप दे सकते हैं अपनी पसंद का। तो ये देखिए इस तरह से पहले आपको बैक पार्ट को कट करके निकाल लेना है। इसके बाद हमें फ्रंट पार्ट की मार्किंग करनी है। तो फ्रंट पार्ट की मार्किंग करने के लिए हमें बैक पार्ट का यूज करना है। तो बैक पार्ट को बिल्कुल अच्छे से बिछा लेना है और साइड से हमें हाफ इंच एक्स्ट्रा लेना है। हाफ इंच हमें हाई हुक की पट्टी के लिए एक्स्ट्रा लेना है, तो इस बात का आप ध्यान दें। ये देखिए फ्रेंड्स, इस साइड हमें हाफ इंच एक्स्ट्रा ले लेना है हाई हुक की पट्टी के लिए। और यहाँ से हमें वन इंच एक्स्ट्रा लेना है। ये देखिए, यहाँ से हमें वन इंच एक्स्ट्रा लेना है। बैक पार्ट के अकॉर्डिंग हमें front part one inch extra लेना है। ये मैं हर वीडियो में आपको बताती हूँ। और चारों तरफ से as it is line draw कर लेना है हमें, जैसा है वैसे ही चारों तरफ से हमें मार्क कर लेना है। तो यहाँ पे मार्क हो चुका है। नेक जितना है उतना ही हम रखेंगे फ्रंट पार्ट में। इसके बाद हमें नेक की लेंथ लेनी है। तो फ्रंट पार्ट में आप चाहे तो सिक्स इंच लेंथ ले सकते हैं या फिर फाइव इंच, सेवन इंच, आपको जितना पसंद हो उतना रखें। मैंने यहाँ से सिक्स इंच रखा हुआ है। और इस तरह से बॉक्स बनाते हुए गले की गोलाई दे देनी है हमें। ये देखिए, बिल्कुल आसान तरीका है ये। इसके बाद हमें फ्रंट आर्म होल का शेप देना है हाफ इंच का। तो इस तरह से डॉट डॉट करते हुए आपको आर्म होल का शेप दे देना है हाफ इंच का, ज़्यादा नहीं, हाफ इंच का हमें देना है। और अब हम लेंगे बेल्ट के लिए। तो बेल्ट के लिए हम थ्री इंच पे मार्क करेंगे। आप देख सकते हैं इस तरह से थ्री इंच पे इस साइड से मार्क कर लेंगे, गले की साइड से थ्री इंच पे मार्क करेंगे और आर्म होल की साइड से हम टू पॉइंट फाइव इंच पे मार्क करेंगे। और दोनों निशान को आपस में ज्वाइंट करते हुए लाइन ड्रॉ कर लेंगे। इसके बाद हमने जो वन इंच एक्स्ट्रा लिया हुआ था उस पर इस तरह से मार्क कर लेंगे, जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। अब हम यहाँ से कटोरी के लिए मार्क करेंगे। हाफ इंच का छोड़ते हुए हमें कटोरी का मार्क करना है फाइव इंच पे और गले के पास से वन इंच ले लेना है और आर्म होल की तरफ से टू पॉइंट फाइव इंच। और इन तीनों निशानों को हमें कटोरी का शेप देना है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं जिस तरह से दे रही हूँ सेम उसी तरह से आपको देना है। बिल्कुल अच्छे से गोलाई के साथ देना है, कटोरी का शेप निकालना है आपको। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी मार्किंग कंप्लीट हो गई है। अब हम साइड से इसकी कटिंग कर लेंगे। आप इस आसान तरीके से इसकी कटिंग कर सकते हैं। और कहीं को कंफ्यूजन हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं फ्रेंड्स। हमारा वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ये देखिए, इस तरह से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। इसके बाद ये जो कपड़ा है ये वेस्टेज है, इसके जगह पर हम बड़ी कटोरी रेडी करेंगे। तो आपको सबसे पहले कटोरी को लेना है और कपड़े के ऊपर बिल्कुल अच्छे से बिछा लेना है जहां से हम कटोरी को निकालेंगे। ये देखिए, इस तरह से बिछाने के बाद हमें चारों तरफ से कटोरी का मार्क कर लेना है। ये देखिए, इस तरह से हमने चारों तरफ से कटोरी को जैसा है वैसे ही मार्क कर लिया हुआ है। और ये जो कटोरी है उसे रख देंगे साइड में और इसे हम बड़ा करेंगे। तो बड़ा करने के लिए इस साइड से आपको डेढ़ इंच लेना है और इस साइड से भी आपको डेढ़ इंच ले लेना है।
और इन दोनों का सेंटर निकालते हुए आपको नीचे से भी डेढ़ इंच लेना है और इसे इस तरह से मिला देना है। अब हम यहाँ से जैसा है वैसे ही मार्क कर देंगे, ऊपर से नीचे की तरफ लाइन ड्रॉ कर लेंगे तिरछा। यहाँ से हमें हाफ इंच लेना है, बस सिलाई मार्जिन का लेना है गले के पास से, और नीचे की तरफ इसे हम मिला देंगे। ये देखिए, इसके बाद हम जो टक्स डालेंगे सेंटर में उससे थ्री इंच पे मार्क करेंगे ऊपर से, और जितना हमने दोनों साइड बढ़ाया था डेढ़ डेढ़ इंच का दोनों दो, दोनों तरफ से मार्क कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी कटोरी बड़ी हो चुकी है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो आप इस आसान तरीके से इसकी कटिंग कर सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही आसान है इसकी कटिंग करना। अब हम बचे हुए कपड़े में से स्लीव्स निकालेंगे। तो यहाँ पे मैं बता दूँ आपको कि थ्री इंच से ज़्यादा हमारी स्लीव्स नहीं निकलेगी, थ्री से फोर इंच का ही यहाँ पे स्लीव्स हमारा निकलेगा, क्योंकि यहाँ पे कपड़ा छोटा था तो मैंने यहाँ पे फोर इंच पे एक मार्क कर लिया हुआ है और नीचे की तरफ से भी मैंने यहाँ पे फोर इंच पे मार्क कर दिया और इसे कपड़े को सीधा कर लिया है। सीधा करने के बाद हमें यहाँ पे ढाई इंच का कपड़े की गोलाई देंगे। यहाँ पे हम इसे तिरछा कर लेंगे और स्लीव्स का शेप दे देंगे। तो स्लीव्स का शेप देने से पहले इस तरह से सिक्स इंच पे मार्क कर लेंगे मोहरी, और टू इंच एक्स्ट्रा मार्जिन भी ऐड कर लेना है हमें, और यहाँ पे इस तरह से स्लीव्स का शेप दे देना है और इसकी कटिंग कर लेनी है हमें। और साइड से अगर आपका स्लीव्स छोटा हो रहा हो तो आप साइड से कपड़े को भी जॉइंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारी जो ब्लाउज की कटिंग है वो कंप्लीट हो गई है। अब हम इसकी स्टिचिंग स्टार्ट करेंगे। तो स्टिचिंग करने के लिए सबसे पहले तो आपको फ्रंट पार्ट लेना है और सबसे पहले इस तरह से हम कटोरी को निकाल लेंगे और साइड वाले पार्ट को। इसके बाद अब हम इस तरह से बेल्ट को भी निकाल के अलग कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने आपको छोटे-छोटे टिप्स बताए हुए हैं जिससे कि आपको फॉलो करना है और वीडियो में लास्ट तक बने रहे फ्रेंड, जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। कटोरी को इस तरह से डबल फोल्ड करना है और हमने जहाँ पे मार्किंग किया हुआ है सेम उसी जगह पे हमें कट सॉरी स्टिच लगाना है। डबल स्टिच आपको इस तरह से लगा लेना है। इसके बाद आप चाहे तो एक सिलाई यहाँ पे भी लगा सकते हैं इस तरह से कटोरी को पकड़ते हुए। बिल्कुल बारीकी सिलाई यहाँ पे लगाना है हमें, बिल्कुल एक पैर की मार्जिन देते हुए सिलाई लगाना है। और इस तरह से ये देखिए कटोरी हमारी रेडी हो चुकी है। सेम इसी तरह से हमें दूसरे कटोरी को भी रेडी कर लेना है स्टिच करके। तो मैं एक बार आपको फिर से बता देती हूँ। यहाँ पे हमें कटोरी को डबल फोल्ड करते हुए सेंटर पे जितना हमने डेढ़ इंच का बढ़ाया हुआ था उतना हम यहाँ पे टक्स डालेंगे और साइड से हम और एक टक्स डालेंगे। बिल्कुल एक पैर की मार्जिन देते हुए हमें यहाँ पे टक्स डालना है।
आप चाहे तो यहाँ पे एक टक्स भी डाल सकते हैं। और दोनों कटोरी हमने यहाँ पे रेडी कर ली हुई है। अब हम इसे साइड वाले पार्ट के साथ अटैच करेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको बिल्कुल इजी तरीका बता रही हूँ। सबसे पहले तो हमें दोनों को मिलाते हुए स्टिच करना है। गले के पास से, गले के पास से हम स्टिच लगाएंगे और बेल्ट को इस तरह से नीचे की तरफ से अटैच करेंगे। तो सबसे पहले हम इसे अटैच कर लेंगे। बिल्कुल अच्छे से आपको बराबर से रखना है। ये देखिए इस तरह से मिलाते हुए गले के पास से दोनों फैब्रिक को रखना है और हाफ इंच का मार्जिन देते हुए हम इसे गोलाई के साथ सिलाई करेंगे। तो सबसे पहले इस तरह से निचले वाले भाग को हमें मिला देना है और एक बार आपको चेक कर लेना है कि हमारा कपड़ा कोई साइड बड़ा छोटा ना हो। और बिल्कुल बराबर से हमें हाफ इंच का मार्जिन देते हुए इसकी स्टिचिंग लगा देनी है। कहीं से भी कपड़े को हमें खींचना नहीं है और इसमें भी हमें डबल सिलाई लगानी है। ध्यान दें फ्रेंड्स, इसमें हमें डबल सिलाई लगानी है। और ये देखिए ये जॉइंट हो गया है। अब हम बेल्ट को अटैच करेंगे। तो बेल्ट को अटैच करने के लिए आपको बेल्ट लेना है और इस तरह से अंदर की तरफ बेल्ट को रखते हुए एक सिलाई लगानी है। और यहाँ पे हमने जो डेढ़ इंच का एक्स्ट्रा टक्स डाला था उसे भी हम अच्छे से फोल्ड करके और हाफ इंच का मार्जिन देते हुए यहाँ पे इसे बेल्ट को भी स्टिच कर लेंगे। और कपड़े को सीधा करते हुए बेल्ट के ऊपर भी हम एक स्टिच लगाएंगे। ये देखिए कंप्लीट हो गया है। और ये जो हमारा ब्लाउज है, आप चाहे तो यहाँ पे इस तरह से फोल्ड कर सकते हैं या फिर आप पट्टी भी यूज कर सकते हैं। इसके बाद हमें हाई हुक की पट्टी और गले की फिनिशिंग दे देनी है और फ्रंट पार्ट हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank.